Welcome to my YouTube channel online Mast classes. आप सब देख रहे हैं ऑनलाइन मस्त क्लासेज चैनल। आज के इस वीडियोज़ में हम आप सबको केमिस्ट्री आई ए सी का जो केमिस्ट्री आज हुआ है 3 फरवरी को, उसके 100% करेक्ट आंसर की मिला रहा हूँ। ऑब्जेक्टिव का ये 100% करेक्ट आंसर की मिलेगा आपको, है ना, कोई भी प्रश्न गलत नहीं बताया जाएगा, 100% करेक्ट आंसर की है। देखिए आपका ये सेटअप है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, फटाफट आप इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन भी क्लिक कर ले ताकि हर किस्म की वीडियो आपको मिलता रहे। आइए फटाफट हम आपको क्वेश्चंस दिखाते हैं। देखिए तो पहला नंबर देखिए प्रश्न आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट। पहला है निम्नलिखित में कौन सा संक्रमण तत्व आयनों में अनुचुंबकीय है? तो पहले का ये बिल्कुल सही है, ए जी प्लस हंड्रेड परसेंट ए हो जाएगा। दूसरा है निम्नलिखित में कौन सा मुद्रा धातु, तो सी यू ए जी और ए यू, दो का सी सही है। तीन नंबर प्रश्न है समन्वय यौगिकों के लिए सबसे पहला महत्वपूर्ण सिद्धांत किसने दिया? तो वर्नर ने, तीन का सी सही है। चार नंबर निम्नलिखित में से कौन द्विक लवण का उदाहरण है? तो चार का बिल्कुल ही सही जवाब डी हो जाएगा, पोटास एलम। पाँच नंबर है निम्नलिखित में से कौन बाई डेंटेड लिगेंट है? तो इसमें D T D E D T A है ना, फाइव का ए बिल्कुल सही है। सिक्स नंबर देखिए P T C two H four C L three के पर माइनस पी टी का ऑक्सीकरण संख्या, तो इसमें बिल्कुल ही सही जवाब पी टी की ऑक्सीकरण संख्या तीन हो जाएगी, छः का सी सही है। सात नंबर है निम्नलिखित में कौन बिला है ना बिनाइल हैलाइड है? तो इसमें देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट सात का बिल्कुल ही सही जवाब आपका डी हो जाएगा, है ना, C H H C B R, ठीक है। आठ नंबर एंजाइम होते हैं, एंजाइम प्रोटीन होते हैं, आठ का सी सही है। नौ नंबर है निम्नलिखित में कौन ईथर है? तो आप इस नौ का सी हो जाएगा बॉन्ड डबल आर है ना, बेंजीन। आगे है दस नंबर है ना, डाई एनजीएम क्लोराइड के जलीय विलयन के गर्म करने से निम्नलिखित में से कौन सा प्राप्त होता है? तो फिनॉल प्राप्त होता है, दस का सी बिल्कुल सही है। ग्यारह में एच टू के साथ गर्म किया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राप्त होता है? तो सी ओ ग्यारह का डी सही है। बारह नंबर देखिए इसमें प्रश्न जो है इसमें आपका बिल्कुल सही है, टू हाइड्रोक्सी प्रोपिनोइक अम्ल, बारह का बी सही है। तेरह निम्नलिखित में कौन टोनेल अभिकर्मक है? तो इसमें ए जी टू हो जाएगा, तेरह का सी सही है। चौदह नंबर निम्नलिखित में कौन है ना कौन जीरो अपक्रिया देता है? तो इसमें आपका बी हो जाएगा एच सी एच ओ, ठीक है, चौदह का बी। पंद्रह निम्नलिखित में कौन कार्बोहाइड्रेट प्रकृति प्रचुर मात्रा में, तो इसमें डी हो जाएगा सेलुलोज, पंद्रह का डी सही है। सोलह निम्नलिखित में कौन है ना डाई सेकेराइड दूध उपस्थित रहता है, तो इसमें बी हो जाएगा लैक्टोज, ठीक है, सोलह का बी सही है। विटामिन ए का रासायनिक नाम तो रेटिनॉल, सत्रह का बी हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन है ना जल में घुलनशील है विटामिन, तो डब्ल्यू बी सी है ना, ट्रिक है, तो आपका सी हो जाएगा बी और सी है ना, अठारह का सी सही। उन्नीस है निम्नलिखित में कौन इंसुलिन स्रावित होता है? अग्न्याशय है, उन्नीस का बी सही है। विटामिन ई के कमी से कौन सा रोग, तो जनन क्षमता की कमी, बीस का सी बिल्कुल ही सही जवाब है। प्राकृतिक रबर किसके साथ पाया जाता है? आइसोप्रोपिन बहुलक से, इक्कीस का सी सही है। बाईस है ये जो दिया है आई यू पी ए सी नाम इसका होगा two two dimethyl one bromo ethane, ठीक है, बाईस का डी हो जाएगा। तेईस नंबर जो प्रश्न है एल्किल हेलाइड में किसके निर्माण में होता है? तो एल्केन का, तेईस का ए बिल्कुल सही जवाब है। निम्नलिखित किस यौगिक का शून्य द्विआघूर्ण है? तो इसमें आपका सी हो जाएगा सी सी एल फोर, चौबीस का सी सही है। पच्चीस नंबर है जिंक और जल के साथ क्लोरोफॉर्म अवकरण करके क्या प्राप्त होता है? तो मेथेन पच्चीस का डी हो जाएगा। छब्बीस निम्नलिखित में से कौन आयोडोफॉर्म परीक्षण नहीं देगा? तो बेंजिल एल्कोहल आपका छब्बीस का डी हो जाएगा। सैंताईस है ब्यूटेन टू ऑल है एक, तो सेकेंडरी एल्कोहल सत्ताईस का बी हो जाएगा। अट्ठाईस है निम्नलिखित में कौन जल में घुलनशील है? तो C H three O H, अट्ठाईस का ए बिल्कुल सही है। क्रिस्टलीय तंत्र की संख्या सात होती है, उनतीस का ए होगा। निम्नलिखित में कौन सा संयोजक ठोस है? तो हीरा हो जाएगा, तीस का बी बिल्कुल सही। किसी धातु की षष्ठभुजीय समिति सीमित पैकिंग संरचना का समन्वय संख्या तो बारह हो जाएगा, इकतीस का डी। बारह है निम्नलिखित में कौन आदर्श घोल नहीं है? तो क्लोरोफोल एसीटोन है ना, ये नहीं है आपका, है पूछता तो ए होता। बत्तीस का सी हो जाएगा। तैंतीस निम्नलिखित कौन अल्पांग झिल्ली निकल पाते हैं? तो विलायक के अणु तैंतीस का ए हो जाएगा। चौंतीस नंबर अठारह गोल तो इसमें ना जीरो पॉइंट वन मोलल हो जाएगा, बी सही है। पैंतीस है निम्न किसका कहता सबसे अधिक होगा? तो जल में एक परसेंट ग्लूकोज, पैंतीस में ए हो जाएगा। छत्तीस नंबर देखिए जो है निम्नलिखित कौन ऑक्सीकरण से एसीटोन प्राप्त होता है? तो C H three C H O C H three, ठीक है, आपका सी हो जाएगा। सैंतीस में सेकेंडरी अमीन का तो एन एच होता है, सैंतीस का ए सही है। अड़तीस C H three C O S C H three N H two का I P S isopropyl amine इसका नाम है, ठीक है, अड़तीस का बी सही है, है ना। अगला है प्राइमरी एमीन के अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड, तो इसमें एक उच्चतर एमीन हो जाएगा, उनचालीस का बी सही है। चालीस है निम्नलिखित में सबसे प्रबल क्षारीय है, तो इसमें बी हो जाएगा सी एच थ्री का होल ट्वाइज एन एच। इकतालीस है कौन हैंसबर्ग अभिकर्मक है? तो बेंजीन सल्फोनिक अम्ल, इकतालीस का ए हो जाएगा। बयालीस में आपका बिल्कुल सही जब मेथिन एमीन होगा, ठीक है, बयालीस का बी होगा। तैंतालीस नंबर एन ए सी एल के जलीय घोल, तो इसमें डी हो जाएगा हाइड्रोजन, ठीक है। चौवालीस नंबर है निम्नलिखित में कौन विलयन में विद्युत का संचालन, तो इसमें आपका बिल्कुल सही वैद्युत अपघट्य हो जाएगा, चौवालीस का ए। और आगे देखिए पैंतालीस नंबर जो दिया है इसमें आपका बी ऑप्शन सही होगा, फोर्टी फाइव में बी बिल्कुल सही है। छियालीस नंबर आप लोग मिला लीजिए प्लीज़, आप लोग सब लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। किसी चालकत्व सेल का सेल स्थिरांक तो ए हो जाएगा एल बाई ए। हम आपके लिए इतना मेहनत करते हैं, आप लोग तो प्लीज़ लाइक और शेयर नहीं रुकना चाहिए। सैंतालीस देखिए, सैंतालीस में आपका बिल्कुल सही जवाब minus D B by D T होगा, बी सही है। अड़तालीस है एक रासायनिक अपक्रिया का वेग समीकरण दिया है तो इसमें तिगुना हो जाता है, अड़तालीस का बी सही है। किसी रासायनिक अपक्रिया का वेग स्थिरांक किस पर निर्भर करता है? तो ताप पर, उनचास का ए सही हो जाएगा। पचास है लोहे की है ना मुख्य ऑक्साइड, तो हेमाटाइट बिल्कुल पचास का बी सही है। इक्यावन में देखिए एफ टू ओ हो जाएगा, ठीक है, ऑक्सीकरण की अवस्था प्लस टू में ये एफ टू हो जाएगा। बावन निम्नलिखित में कौन सा रेडियो एक्टिव उत्कृष्ट गैस है? तो इसमें डी हो जाएगा आर एन रेडियो है ना, रेडॉन जिसको कहते हैं। किस उत्कृष्ट गैस के द्वारा सबसे ज़्यादा यौगिक बनता है? तो एक्सी के द्वारा तिरपन का डी सही है। चौवन निम्नलिखित कौन ध्रुवीय यौगिक है? तो एस एस ओ टू, चौवन का ए बिल्कुल सही है। पचपन है निम्नलिखित कौन प्रथम संक्रमण प्रथम संक्रमण श्रेणी का सदस्य है? तो एन आई, पचपन का ए बिल्कुल सही है। छप्पन नंबर देखिए C U two Z N वाला ये जो है इसमें आपका सी हो जाएगा, है ना, छप्पन का सी सही है। संतावन कौन ईस्टर बंद है? तो टेरिलीन, संतावन का ए बिल्कुल सही है।
अंठावन नंबर है, निम्नलिखित में से कौन ताप दृढ़ यौगिक है? तो बेकेलाइट, अंठावन का सी सही है। उनसठ नंबर है, निम्नलिखित कौन पॉलीएमाइड है? तो नाइलॉन सिक्स सिक्स हो जाएगा, उनसठ का बी। साठ है, निम्नलिखित में से किसके उपयोग एंटासिड के रूप में होता है? तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का, साठ का ए सही है। इकसठ है, सैकरीन है एक, तो ये मीठा भी करता है, इकसठ का बी हो जाएगा। निम्नलिखित में किसका उपयोग साबुन के रूप में? सी सत्रह एच पैंतीस C double O N H बासठ का ए हो जाएगा, है ना। निम्नलिखित में कौन प्रति ऑक्सीकारक है? सिट्रिक अम्ल है, तिरसठ का बी सही है। चौंसठ नंबर है प्रथम कोटि, तो इसमें आपका इनमें सभी हो जाएगा, चौंसठ का डी सही है। पैंसठ नंबर है हेबर विधि अमोनिया के निर्माण में किसका उत्प्रेरक का उपयोग होता है? तो लोहे के महीन पाउडर, पैंसठ में ए बिल्कुल ही सही जवाब है। छाछठ नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किस विधि के द्वारा है ना कोलाइडी विलयन का शोधन किया जाता है? तो अपोहन विधि से, छाछठ का सी बिल्कुल सही जवाब है। सड़सठ नंबर है आपका उन दो सौ अंठानवे के के एक ग्राम चारकोल, तो सी ओ टू हो जाएगा, सड़सठ का सी सही है। अड़सठ नंबर देखिए है ना, पायरोलुसाइट में किसका अयस्क है? तो मैग्नीज का, अड़सठ का बी सही है। और उनहत्तर धातु के ऑक्साइड को कार्बन के या कार्बन मोनोऑक्साइड को धातु में अवकृत करने की क्रिया कहलाती है, है ना। तो कार्बन या कार्बन मोनोऑक्साइड के द्वारा धातु में, तो इसको हम क्या कहते हैं? निस्तापन, ठीक है, सी सही है। और लास्ट ऑप्शन सत्तर नंबर, निम्नलिखित में किस धातु का निष्कर्षण के लिए साइनाइड विधि का उपयोग होता है? तो जिंक के लिए। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर दिया गया है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन क्लिक कर लें। और मेरे प्यारे स्टूडेंट, इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, क्योंकि आपके लिए हम इतना मेहनत करते हैं तो आप एक लाइक कर ही सकते हैं। आपको इस चैनल पर हर विषय का आंसर की हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर दिया जाता है। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।